कैसे हैं आप? मैं गौरव स्वागत करता हूं आप सभी का आपके इस चैनल teach extra के इस सेशन पे। लास्ट क्लास यानी कि कल मैंने आपको बताया था कि आने वाले समय में आपको विभिन्न प्रकार के रिकॉर्डेड वीडियोज मिलेंगे, उसकी शुरुआत हम लोगों ने आज से कर दिया है। कल के क्लास में मैंने आपके साथ में डिस्कस किया था कि आपको क्या करना चाहिए आगे, आपके सीटेट की एग्जाम समाप्त हो चुकी है तो क्या फिर से आपको सीटेट करना है या बीपीएससी करना है। और आपके उस कक्षा कक्ष में लगभग 500 लोगों ने वोट किया था, जिसमें से लगभग छप्पन से 60 परसेंट लोगों ने कहा था कि बीपीएससी की तैयारी करनी। सर्वप्रथम किसी भी चीज़ की अगर हम लोग तैयारी करने की शुरुआत करते हैं तो हमें पता होना चाहिए कि उसका स्वरूप कैसा है। अर्थात जिस समय बीपीएससी 1.0 आया था उस समय किसी भी शिक्षक को, किसी भी मित्र को यह पता नहीं था कि कहाँ से पढ़ना है, क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है। परंतु प्रीवियस जो दो बार आपका एग्जाम हुआ है, अब जो आपका नेक्स्ट एग्जाम होने वाला है अगस्त 2024 में, उससे पहले हमारे पास में दो वर्ष के पूछे गए प्रश्न है, एक स्वरूप है और उस स्वरूप के आधार पे आप लोग एक कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि आपको किस प्रकार से तैयारी करनी चाहिए। बीपीएससी जितना छोटा सा नाम है उतना ही बड़ा सा समुंदर है और इसे निकालने के लिए आपका सेल्फ स्टडी, आपने जो भी पढ़ाई किया है, डीएलएड किया है, बीएड वाले तो वन टू फाइव में आएंगे नहीं, इसलिए मैं डीएलएड ही कहूँगा। तो अगर आपने डीएलएड किया है, उसके बाद सीटेट क्वालिफाई किए हैं, कोई भी टेट आप क्वालिफाई किए हैं, उससे भी बड़ा है आपका बीपीएससी। कैसे है बड़ा? क्योंकि यहाँ पे आपको डेप्थ ज्ञान होनी चाहिए, डेप्थ आपको नॉलेज होनी चाहिए। डेप्थ मतलब कहने का अर्थ हो गया गहराई में, सतही ज्ञान से आपका कार्य नहीं चलेगा। ऐसा हमारे अध्यक्ष महोदय ने बहुत पहले अर्थात अपने BPSC TRE 1.0 के समय ही कहे थे कि ऊपर झापर पढ़ने से कोई काम नहीं चलेगा। अर्थात अब जो आपके तैयारी का स्वरूप होना चाहिए वो किसी भी प्रकार के क्लास में ज्वाइन करने के अलावा आपका सेल्फ स्टडी सबसे बड़ा हथियार है और उस हथियार को आप कैसे उपयोग कीजिएगा ये आपके ऊपर में डिपेंड करता है। तो आज के अपने इस सेशन में जो प्रीवियस ईयर में आपसे प्रश्न पूछा गया है, अर्थात मैं प्रश्न नहीं दिखाऊंगा, किस विषय का कितना महत्व है उस महत्व को हम लोग समझने का कार्य करेंगे और अपने सिलेबस की ओर भी हम लोग चर्चा करेंगे। अगर आप बीपीएससी के विज्ञापन जब आपकी आएगी आने वाले समय में अगस्त में, उससे पहले जो आपका विज्ञापन आया हुआ है, तो सर्वप्रथम जब पहली बार एग्जाम हुआ था तो दो दिन आपका एग्जाम हुआ था। उस दो दिन के एग्जाम में बहुत सारे मित्रों को कठिनाई हुई, परेशानी हुई। उदाहरण स्वरूप आपका घर है सीतामढ़ी और आपका सेंटर चला गया पटना, तो आपको दो दिन पटना में रुकना पड़ता। इसलिए बीपीएससी 2.0 में एक बदलाव किया गया कि अब आपका एग्जाम एक ही दिन में होगा और थोड़ा सा आपका अंतर किया गया प्रश्न के पूछने के स्वरूप में, पैटर्न में। और वो अंतर सिंपल सा था, जो आपकी भाषा की पेपर अगले दिन होती थी उसी को साथ में समाहित करके 120 के बदला में 150 प्रश्न पूछने का नियम आ गया। तो पहले हम लोग देखेंगे, समझेंगे और फिर अपने सिलेबस और क्वेश्चन के प्रारूप पे भी बात करेंगे। तो सर्वप्रथम आपकी जहां भी आस्था हो, जहां भी आपकी विश्वास हो, एक बार आप ईश्वर को अवश्य याद करें, क्योंकि बिना ईश्वर के आशीर्वाद से, अपने घर वालों के आशीर्वाद से, अभिभावक के प्रेम से, सपोर्ट से और अपने सकारात्मक सोच से, जब तक ये सारे हथियार हमारे पास में नहीं होगा तो इससे जंग लड़ना बड़ा ही मुश्किल है। अर्थात आइए एक सकारात्मक सोच के साथ हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। मैं एकदम आपको आसान भाषा में, अगर आप जाइएगा वेबसाइट पे और जो आपके विज्ञापन में सिलेबस आता है वहाँ पे सिंपल सा आपका बंटवारा कर दिया गया है, कहिएगा तो मैं उसका फोटो भी आपको दिखा दूंगा, आप लोग भी देख सकते हैं। सिंपल सी बात है, वहाँ पे भाग एक, भाग दो, भाग तीन करके तोड़ा गया है। डेढ़ सौ नंबर का आपका एग्जाम होगा, डेढ़ सौ मिनट आपको मिलेगा बनाने के लिए। निगेटिव मार्किंग नहीं है, जो कि आपका एक नॉर्मल सा नॉर्म्स है। मैं आपको उन तमाम बातों को आसान भाषा में समझाने का प्रयास करूंगा। आपका एग्जाम जो होता है सो उसको मान लीजिए तीन भाग नहीं दो भाग मानिए, ए और बी। क्या मानिए? ए और बी। ए और बी में सर्वप्रथम अगर हम लोग बात करें तो सर्वप्रथम आपका यहाँ पे क्या होगा? भाषा। इस भाषा में आपके पास में क्या है, एक सब्जेक्ट आपका इंग्लिश होगा, उसके बाद आप हिंदी भी ले सकते हैं, उर्दू भी ले सकते हैं, बांग्ला भी ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इंग्लिश और हिंदी को एक साथ में लिखता हूँ। इससे आपके पूछे जाएंगे तीस प्रश्न। कितने प्रश्न रहेंगे? तीस प्रश्न रहेंगे। ये आपका क्वालिफाइंग इन नेचर होता है और इस तीस परसेंट, तीस क्वेश्चन में आपको तीस परसेंट नंबर लाना होता है क्वालिफाइंग करने के लिए। तो तीस का तीस परसेंट कितना हो गया? आपको नौ मार्क्स लाना है, आपको नौ नंबर लाना है इसमें, और जो कि आप सरलतापूर्वक आप सभी लोग ले आइएगा। दोनों सेक्शन ए और बी, ये दोनों सेक्शन मिला के आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन होते हैं और डेढ़ सौ मिनट मिलता है। इस डेढ़ सौ क्वेश्चन का आपका तीस प्रश्न तो यहाँ पे मैंने निकाल दिया, तो आपके सेक्शन बी में कितने बच गए? तो सेक्शन बी में आपके बच गए एक सौ बीस प्रश्न। कितने बच गए? एक सौ बीस प्रश्न। अब इस एक सौ बीस प्रश्न में विभिन्न प्रकार का विषय है, उन तमाम विषयों को अगर हम लोग साथ में समाहित करने का प्रयास करें, भाषा में तो कोई दिक्कत नहीं ना है, भाषा आपका नॉर्मल रहेगा। क्वेश्चन के प्रारूप को मैं आपके साथ में नेक्स्ट वीडियो में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन शेयर कर दूंगा। और इसमें तीस प्रश्न रहेंगे, नौ नंबर लाना है। मुख्य जो आपका खेल है, जहां से आपका मेरिट लिस्ट बनेगा, सो आपका एक सौ बीस नंबर है। और आज ही अपने माइंड में आप टारगेट सेट कर लीजिए कि अस्सी से नब्बे नंबर लाइएगा तो आप रेस में रहिएगा, वरना आप रेस से बाहर हो जाइएगा। जिस तरह से आप सोच रहे हैं, आप अपने आप सभी लोग, मुझे पता है कि आप में से मैक्सिमम संख्या मेरे साथ में महिलाओं की होती है, लड़कियों की होती है, और उनसे कम संख्या हमारे लड़के वाले मित्र का होता है। और लड़कों का कटअप अस्सी से नब्बे नंबर के आसपास आप अनुमान लगा के रखिए, और महिलाओं का नंबर थोड़ा सा कम होता है, पचास परसेंट आरक्षण है। पर मैडम आप लोग भी अपने आप को लड़का ही समझिए और नब्बे नंबर के रूप में ही लेकर अपने पढ़ाई को चलिएगा।
अगर हम लोग बात करें यहाँ पे 120 नंबर का, तो इस 120 नंबर में विभिन्न प्रकार के विषय हैं। जैसे कि सर्वप्रथम मैं आपको यहाँ पे उठाना चाहूंगा, सबसे पहला आपका गणित, जिसे आप क्या बोलते हैं, मैथमेटिक्स अर्थात मैथ, और इसी के साथ में आपका रहता है क्या, रीजनिंग। मैथ और रीजनिंग, इस दोनों को अगर मिलाया जाए, आपके सिलेबस में कहीं बंटवारा नहीं किया गया है, आपके सिलेबस में सिंपल सा लिखा हुआ है प्राथमिक गणित, परंतु जब आप प्रश्न के स्वरूप को देखिएगा तो प्रश्न बड़े ही हायर लेवल के होते हैं। कक्षा 10 तक के आपके प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, क्योंकि सिलेबस के नीचे में साफ साफ नोट में एक लाइन लिखा हुआ है कि जो आपका फॉर्म भरने का जो आपका न्यूनतम आपका होना चाहिए सर्टिफिकेट, कम से कम आप ट्वेल्थ पास आउट होइएगा, डीएलएड आपका कंप्लीट होना चाहिए, सीटेट आपका क्वालिफाई होना चाहिए, उस आधार पर आपके प्रश्न रहेंगे। अर्थात कक्षा 10 तक का पढ़ाई आपको करना पड़ेगा। अगर आप प्रीवियस ईयर के प्रश्नों को देखिएगा तो गणित और रीजनिंग दोनों को अगर हम लोग मिलाएं तो गणित से लगभग आपके 15 से 20 प्रश्न रहते हैं। गणित से कितने रहते हैं आपके, तो गणित से लगभग आपके 15 से 20 प्रश्न रहेंगे। और अगर हम लोग रीजनिंग की बात करें तो 10 से 15 नंबर। ये मैंने इसलिए ऐसा लिखा है क्योंकि रीजनिंग में जो आपका नंबर सीरीज पूछता है उसको अगर आपने मैथ में काउंट कर लिया तो 20, अर्थात इस दोनों को मिला के हम लोग बोल सकते हैं कि 30 से 35 नंबर आपका रहेगा मैथ और रीजनिंग का। इसके टॉपिक को भी मैं डिस्कस करूंगा क्योंकि इकलौता एक ऐसा यह सब्जेक्ट है आपका गणित और रीजनिंग जिसके टॉपिक को अगर आपने कंप्लीट कर लिया तो आप सरलतापूर्वक 25 नंबर तक यहाँ पे प्राप्त कर सकते हैं। तो कितने प्रश्न रहेंगे, 30 से 35 प्रश्न आपके रहेंगे यहाँ से। अगर मैं हम लोग यहाँ पे तोड़ना चाहें, किसको तोड़ेंगे, तो अगला विषय अगर हम लोग यहाँ पे लिखे जनरल नॉलेज, जीके या जनरल अवेयरनेस हम लोग जिसे कहते हैं, समान अध्ययन की बात करते हैं तो समान अध्ययन के अंतर्गत में हमारा विभिन्न प्रकार का विषय होगा। परंतु वहां पे सबसे पहले अगर हम लोग निकाल कर चलें तो एक आपका होता है करेंट अफेयर, एक आपका सोशल स्टडीज। करेंट अफेयर और सोशल स्टडीज के अगर प्रश्नों को आप देखिएगा तो दोनों मिला के आपके 60 से 65 प्रश्न हैं। दोनों मिला के आपके 60 से 65 प्रश्न है करेंट अफेयर और सोशल स्टडीज का। सिर्फ अगर हम लोग करेंट अफेयर की बात करें तो 15 सवाल पिछले वर्ष दोनों एग्जाम में आपके 15 सवाल करेंट अफेयर का था, जहां पे बिहार का बहुत कम, बिहार से बाहर का, पूरे इंडिया से आपके प्रश्न थे करेंट अफेयर में। तो 15 सवाल आपका करेंट अफेयर का और बाद बाकी 50 प्रश्न के आसपास आपके सोशल स्टडीज का, जिसमें अगर हम लोग पूरा अगर अनुमान आपको तोड़ कर दिखाएं, सारे प्रश्नों को मैंने काउंट किया है, ये सारे आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन यहाँ पे पड़े हुए हैं, आप भी देख सकते हैं, आपके वेबसाइट पे अपलोड है, आप भी वहां से क्रॉस चेक कर सकते हैं। इन सारे क्वेश्चंस को अगर आप लोग तोड़िएगा तो सोशल स्टडीज से लगभग आपको 45 प्रश्न देखने को मिलेगा। और सबसे ज्यादा प्रश्न अगर आपका आया है तो ज्योग्राफी से आया है, ज्योग्राफी से लगभग आपके 20 प्रश्न है, हिस्ट्री से आपके 15 प्रश्न है, पॉलिटी से आपके 10 प्रश्न है, इकोनॉमिक्स से 1 से 2 प्रश्न होता है, और बाद बाकी जो आपका बच गया सो आपका विविध है। विविध को हम लोग रट्टा मारते हैं, किसी का जन्म कब हुआ, कहाँ हुआ, कैसे हुआ, उसी को हम लोग रट्टा जो मारते हैं उसको आपका स्टैटिक कहला गया, अर्थात विविध कहला गया। तो ये आपके 60 से पैंसठ प्रश्न हो गए जीके एंड जीए के अंदर में। अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तीसरा सब्जेक्ट जो मैंने आपको नॉर्मल एकदम आसान भाषा में तोड़ दिया है, उसका नाम क्या है आपका? विज्ञान, जिसे आप लोग साइंस कहते हैं। और विज्ञान का लगभग कितना प्रश्न है? तो 25 प्रश्न है। अब आप कहिए कि गौरव सब मिलाइए तो, तो 60 या पैंसठ मान लेते हैं, पैंसठ में 25 को जोड़ेंगे, पैंसठ पाँच सत्तर बीस नब्बे और तीस एक सौ बीस, इस तरह का आपका स्वरूप है आपके एग्जाम का। अब मैं यहाँ पे आपके साथ में एक चीज चर्चा करना चाहूंगा कि ये तो हो गया आपका सिलेबस। अब इस सिलेबस को आप तैयार किस प्रकार से करें, ये सबसे बड़ा प्रश्न है। और मैंने बहुत हद तक मेहनत करके कुछ विषयों के टॉपिक को लिखा है, क्योंकि सोशल स्टडीज और साइंस के टॉपिक को लिख पाना मुश्किल है। उसमें आपका कक्षा छह से लेके दस तक के सारे टॉपिक को आपको टच करना पड़ेगा। कहने को ये बीपीएससी टीचर का एग्जाम है, परंतु इसे आप बीपीएससी के सिविल सर्विस की तरह लेकर चलिए। आपको सिलेबस इसका पूरे दुनिया में कहीं नहीं मिलेगा, परंतु जो बीपीएससी का सिलेबस है उसी सिलेबस से आपके ये प्रश्न होते हैं। इस चीज को आप लोग अपने माइंड में बैठा लीजिए। तो हिंदी सेक्शन, भाषा सेक्शन तो अपना क्लियर है। हम लोग चलते हैं अपने पार्ट बी की तरफ, जहां पे कितने नंबर के हैं, 120 नंबर के हैं। इसमें सबसे पहले अगर मैं आपको बात करूं तो मैं सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा गणित। गणित में आप लोग क्या कर सकते हैं, टॉपिक वाइज समझने का प्रयास कर सकते हैं। या तो आप स्वयं पढ़ लीजिए, वरना आपके अक्षय सर का एडवांस मैथ का क्लास चलता है, बीपीएससी का निर्माण बैच चल रहा है, उसमें भी आप जुड़कर पढ़ सकते हैं। अगर हम लोग गणित में बात करें तो गणित में सबसे ज्यादा जो आपका पार्ट है सो देखिए, आपके ज्योमेट्री से प्रश्न है, सारे सिक्स टू टेंथ के आपके होंगे। ज्योमेट्री है प्लस अलजेब्रा है, उसके बाद आपका ट्रिगोमेट्री है, उसके बाद आपका मेंसुरेशन है, मेंसुरेशन के बाद आपका एज वाला प्रश्न हो गया, एज के अलावा आपका प्रॉफिट एंड लॉस है, प्रॉफिट एंड लॉस है, रेशियो है, उसके बाद आपका नंबर सिस्टम है, सिंपल इंटरेस्ट है। इसके अलावा आपका एक प्रश्न होता है कार्य वाला, डिस्टेंस वर्क वाला, उसके बाद कार्य वाला, कितना व्यक्ति मिलकर इतना दिन में किया तो बताइए बाद बाकी व्यक्ति मिलकर कितने दिन में काम करें, अर्थात कार्य वाला जो आपका प्रश्न होता है, वर्क से जो प्रश्न होता है वो भी आपके मैथ के टॉपिक में। अगर इतना टॉपिक आपने कंप्लीट किया, अब इसमें अगर हम लोग सिर्फ ज्योमेट्री को पकड़ के चले तो कक्षा छह से लेके दस दस तक के सारे टॉपिक है, और उसी को समाहित करके जो आपका एनसीईआरटी का बुक में दिया हुआ है उसी को आपको कंप्लीट करना है। और आपके अक्षय सर भी अभी सिक्स टू एट के टॉपिक में लगे हुए हैं, फिर नाइन्थ और टेंथ में लगेंगे, और उसी प्रकार से आपकी पढ़ाई भी चल रही है। और ये आपका सिलेबस रहा। मान लीजिए कि आपको ज्योमेट्री पढ़ना है तो ज्योमेट्री टॉपिक को आप कहीं भी सर्च कीजिएगा, अगर कोई भी बैच ज्वाइन नहीं करना है, आपको स्वतः अपने सेल्फ स्टडी से पढ़ाई करना है, तो अभी आपके पास में समय है। मैंने कल बताया था ना कितना समय है आपके पास में? तो 150 दिन का आपके पास में समय। मैं पूरा मस्ती मजाक सबको साइड करके आपको बताया था 150 दिन का आपके पास में समय है। उस 150 दिन को आपको अपना टुकड़ा में बांटना है। सारा मस्ती मजाक सब मैंने डेट को वहां से हटाकर 150 दिन पूरा का पूरा आपके लिए निकाला था कि बीपीएससी को आपको निकालने के लिए इस प्रकार से मेहनत करना पड़ेगा। तो ये आपके मैथ के हैं, जहां पे आपका फिक्स नंबर है। इतना टॉपिक को अगर आपने सही ढंग से किया तो 20 नंबर में आप कम से कम 15 से 16 नंबर तक उठा सकते हैं। और इसका मैथ कोई बउआ वाला खेल नहीं है, पेपर वन की तरह नहीं है, सीटेट की तरह नहीं है, सिर्फ ऊपरे ऊपरे पढ़ेंगे बना देंगे। यहाँ पे आपको मेहनत करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको लगना पड़ेगा, प्रैक्टिस करना पड़ेगा। और सबसे अच्छा बात क्या है आपका पता है आपको? एक जो आपका विषय है जिसका नाम क्या है, रीजनिंग। अब रीजनिंग के अंदर में क्या है आपका, यहाँ पे जो आपके 16 से 20 प्रश्न थे, मान लीजिए कि कम से कम 15 प्रश्न तो आपके रहेंगे ही रहेंगे। ये 15 प्रश्न में आप लोग अगर सही ढंग से बराबर कंटिन्यू क्लास कीजिएगा तो 15 से 16 नंबर में आप 13 से 14 नंबर प्राप्त कर सकते हैं। रीजनिंग बहुत आसान होता है, बस आपको समझने भर का देरी है। और वो समझिएगा कैसे, जो जब हम लोग इसको टॉपिक वाइज समझने का प्रयास करेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग में आपका कौन कौन सा टॉपिक है, तो रीजनिंग में एक आपका टॉपिक है रैंकिंग करके होता है, सो है। उसके बाद आपका क्लॉक से प्रश्न रहेगा, सीरीज से रहेगा, मिरर इमेज से आपका प्रश्न रहेगा। उसके बाद आपका वर्गीकरण क्लासिफिकेशन से आपके प्रश्न रहेंगे, एनालिटिकल रीजनिंग रहेगा। इसके अलावा आपका बच गया अरेंज ऑफ वर्ड, जो अपना डिक्शनरी में होता है ना, अरेंज ऑफ वर्ड, सो वाला आपका हो गया, अरेंज ऑफ वर्ड आपका हो गया। इसके अलावा आपके अल्फाबेट वाले रहेंगे। उसके बाद आपने समरूपता पढ़ा होगा, एनालॉजी पढ़ा होगा, वहां से आपके प्रश्न है। कोडिंग डिकोडिंग से आपके प्रश्न रहेंगे। उसके बाद आपके मिसिंग नंबर हो गया, उसके बाद आपका एनालॉजी हो गया, उसके बाद आपका फिगर काउंटिंग, किसमें कितने त्रिभुज है कितने वर्ग है, उसी को हम लोग फिगर काउंटिंग के नाम से जानते हैं, वहां से भी आपके प्रश्न रहेंगे। तो ये आपका हो गया रीजनिंग का पार्ट, जहां पे आप प्रश्न को देखकर टॉपिक का नाम पता कर सकते हैं। परंतु इस दो विषय को छोड़ने के बाद जो आपके बाकी विषय बच गए, करेंट अफेयर, सोशल स्टडीज और साइंस, इस तीन विषयों को टॉपिक में तोड़ना थोड़ा सा मुश्किल कार्य है। उसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, तो मैं भी करूंगा और आप भी अपने स्तर से कीजिएगा। किसके लिए, तो आपका एक जो विषय बच गया विज्ञान, अर्थात जिसे हम लोग साइंस के नाम से जानते हैं। दूसरा विषय आपका बच गया सामाजिक अध्ययन बोलिए, या इसको हम लोग सामाजिक विज्ञान के नाम से रखते हैं, क्योंकि यहाँ पे सारा आपका आ जाएगा। और तीसरा आपका एक बच गया करेंट अफेयर। इस तीनों में इस तीनों में आपको करना क्या है, तो प्रश्न के प्रारूप को तो आपने देख लिया और आपके पास में प्रश्न पत्र भी होंगे, अगर नहीं भी होगा तो मैं जो आपके साथ में कार्य करूंगा, तो सर्वप्रथम हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को उठाएंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को जब हम लोग उठाएंगे, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि वहां पे कोई भी एक आपका टॉपिक है, फॉर एग्जाम्पल आपका मान लीजिए कि राष्ट्रवाद से आपका प्रश्न है, कहां से है, भारत में राष्ट्रवाद, यहां से आपका यह प्रश्न है।
तो हम लोग यहाँ पे क्रॉस चेक करेंगे कि क्लास सिक्स से लेके टेन तक के एनसीईआरटी में राष्ट्रवाद से क्या-क्या टॉपिक है, उस टॉपिक को समराइज करके हम लोग एक जगह नोट डाउन करेंगे। और मैंने आपको प्रीवियस क्लास में भी कहा था कि फाइव वन वन वाला कॉपी खरीद लीजिएगा, फाइव इन वन इस प्रकार से आपका कॉपी होता है, फाइव इन वन वाला स्पायरल कॉपी होता है, उसमें आप सारा चीजों को समाहित करने का प्रयास कीजिएगा। इसमें थोड़ा सा आपको मेरा मदद भी करना पड़ेगा और आप जिस तरह से टॉपिक को तोड़िएगा, मैं आपके साथ में प्रश्न के माध्यम से तोड़ूंगा। एक फरवरी से मैं भी आपके बीपीएससी के निर्माण बैच में रीजनिंग स्टार्ट करने जा रहा हूं, फिर करेंट अफेयर स्टार्ट करूंगा और इसी तरह से मैं वीडियोज बनाकर जहां पे आपका समय बर्बाद ना हो, आपका समय बहुत ज़्यादा कीमती है, बीच बीच में हम लोग लाइव क्लास भी रखेंगे, लाइव सेशन भी रखेंगे। अभी ही देखिए ना, मैं आपके साथ में सिलेबस डिस्कस कर रहा हूं, अगर अभी लाइव क्लास होती तो आपसे बातचीत करने में, आपके चैट को देखने में आपका भी समय बर्बाद होता और मेरा भी समय बर्बाद होता। इससे क्या हुआ कि 10 से 15 मिनट में आपने सिलेबस को समझा। आज आपको मैंने मैथ और रीजनिंग के टॉपिक को तोड़कर बताया किस प्रकार से आपके मैथ और रीजनिंग के टॉपिक है। आगे चलकर हम लोग विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और करेंट अफेयर में एक आपका नॉर्मल सा कोई भी अच्छा बुक हम लोग लेकर प्रीवियस छह महीने के करेंट अफेयर को पढ़ने का प्रयास करेंगे, जहां से मैक्सिमम प्रश्न आपके विविध वाले करेंट अफेयर से थे, उसी को हम लोग बार बार रिकॉल करने का प्रयास करेंगे मौखिक परीक्षण के माध्यम से, पूरा अंदर में घुस के नहीं, मौखिक परीक्षण के माध्यम से। और जहां जहां से आपके मेन मेन कीवर्ड्स होते हैं, जैसे कि मैंने कल आपको पुस्तक में दिखाया था, उस पुस्तक एनसीईआरटी के बुक से मेन मेन कीवर्ड्स को वहां से डायरेक्ट उसका फोटो क्लिक करके एक साथ मैं समराइज करूंगा और उस चीज को आप लोग अपने कॉपी पे क्या कीजिएगा, नोट डाउन कीजिएगा, जिससे एक आपका प्रॉपर नोट्स बन जाएगा। डेढ़ सौ दिन में मैंने बहुत सारे दिन को हटाया है, उन तमाम दिनों को अगर आप लोग एड ऑन करते हैं तो कम से कम दो सौ दिन होगा आपके पास में। तो हमने मात्र एक सौ पचास दिन को ही माइंड में रख के तैयारी के स्वरूप को शुरुआत किया है। I hope कि आपको मेरी बात समझ में आई होगी और आप में से जो भी हमारे मित्र हैं जो सीटेट की तैयारी करना चाहते हैं, आप लोग बेहतरीन अपना प्यार मोहब्बत दिखा रहे हैं। एक फरवरी से आपका क्या हो रहा है, तो बेसिक मैथ स्टार्ट हो रहा है। अब देखिए, जो भी हमारे मित्र ऐसे हैं जिनको बीपीएससी की तैयारी करनी है और इस मैथ को बनाना है, तो इस मैथ को बनाने के लिए आपका आधार अच्छा होना चाहिए। और आपका आधार कहां से सही होगा, तो आपका आधार सही होगा बेसिक मैथ से। अर्थात अगर आपने बेसिक मैथ को पढ़ा तो गणित के बहुत सारे संप्रदायों को आप समझ पाइएगा, कंसेप्ट को आप समझ पाइएगा, जिस आधार पे आपको निर्माण बैच जो आपका मुख्य रूप से बीपीएससी के सभी सब्जेक्ट के लिए है उसमें आपको मदद मिलेगा। आपका बेसिक मैथ का क्लास वहां पे आपके लिए क्या होगा, हेल्पफुल होगा, आपको चीजें समझने में आसानी होगी, सहूलियत होगी। I hope आपको मेरी बात समझ में आई होगी। एक फरवरी से ये बैच का पहला क्लास है, आप लोग जब भी जुड़ना चाहें आप जुड़ सकते हैं। बाद बाकी फिर हम लोग मिलेंगे अपने एक नेक्स्ट वीडियो में।
नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, तो कोई एक टॉपिक को लेकर आएंगे या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो मैंने आपको भाषा का पेपर दिखाया था, तो भाषा वाले ही पेपर के साथ में कोई भी प्यारा प्यारा टॉपिक लेकर आएंगे, 15 से 20 मिनट का समय देंगे और एक ऐसा पैटर्न सेट कर लेंगे कि दिन भर में जो अपना 24 घंटा है ना, इस 24 घंटे में कम से कम हम लोग छोटा मोटा टॉपिक करके 5 से 6 वीडियोज लेकर आए, ताकि आपका पढ़ाई भी हो सके और ज्यादा आपका समय भी बर्बाद ना हो। अगर वीडियो सही लगा हो तो एक प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। मिलते हैं फिर अपने एक नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए घर में रहें, सुरक्षित रहें, हंसते रहें, पढ़ाई करते रहें और सोच को अपना सकारात्मक रखें। धन्यवाद, बाय बाय।